Hello children, today we are revising chapter 5 analogy of your book. Okay, इसमें हम क्या करते हैं इस चैप्टर में, देखिए हमें यहाँ पर इस सिंबल के लेफ्ट साइड में और राइट साइड में कुछ फिगर्स गिवन है। ओके, हमने क्या करना है, जिनका हमें फिगर का पेयर दिया हुआ है हमें उनमें से उनका क्या करना है, रिलेशनशिप फाइंड आउट करना है। ओके, और वही रिलेशनशिप कहाँ अप्लाई करना है, दूसरी साइड अप्लाई करना है और रिलेशनशिप अप्लाई करके उस जो मिसिंग फिगर है उसको फाइंड आउट करना है, राइट। यहाँ देखिए, यहाँ जो फोर डॉट्स है इनकी यहाँ लेफ्ट साइड देखिए, हमें क्या दी हुई है, एक पेयर दिया हुआ है फिगर का और यहाँ पे भी फिगर दी हुई है और यहाँ पे है क्वेश्चन मार्क। सो हमें बताना है कि ये रिलेशनशिप फाइंड आउट करके, ये रिलेशनशिप अंडरस्टैंड करके हमें बताना है कि यहाँ पर कौन सी मिसिंग फिगर आएगी, ठीक है। सो चिल्ड्रन यहाँ देखिए एक ट्रायंगल है और यहाँ पे भी क्या है, एक ट्रायंगल है, बट ये क्या हो गई है, चेंज हो गई है, इसकी साइड चेंज हो गई है। ओके, ये देखिए ये वाला जो पार्ट है ये अपवर्ड में है इधर, और इधर कहाँ है, इधर डाउनवर्ड में है। ओके, सो ऐसे ही क्या होगा, जो इसका ये वाला पार्ट है ये ऊपर चला जाएगा और ये वाला पार्ट नीचे आ जाएगा, जो हमारा आंसर होगा। और ऑप्शन में हमारा आंसर क्या है, ऑप्शन डी। ओके, अब जैसे कि ये क्वेश्चन देखिए, इस क्वेश्चन में दिया हुआ है कि जो फर्स्ट और थर्ड फिगर है उसमें क्या है, रिलेशनशिप है। सो हमने ये रिलेशनशिप जो है वो देखना है कि वो रिलेशनशिप क्या है, क्या कॉमन है इनमें, क्या रिलेशन हो सकता है, और वही हम कहाँ अप्लाई करेंगे, सेकंड और फोर्थ फिगर में। ओके, सो देखिए चिल्ड्रन क्या हो रहा है फर्स्ट और थर्ड में, ये क्या है, डार्क लाइंस में है इसकी बाउंड्री और इस शेप तो सेम है थर्ड में, बट ये क्या है, डॉटेड लाइंस में है। सो जो हमारा आंसर होगा चिल्ड्रन, ये देखिए सेकंड में क्या है, डार्क लाइन में है बाउंड्री, पर जो हमारी मिसिंग फिगर है उसमें क्या होगा, शेप तो सेम होगी सेकंड की तरह, पर जो उसकी बाउंड्री होगी वो क्या होगी, डॉटेड होगी, राइट। सो यहाँ पे क्या आ जाएगा, option C. Option C is the right answer. Next देखिए फोर्थ क्वेश्चन।
ये देखिए इनमें क्या रिलेशनशिप है चिल्ड्रन। देखिए जो इस फिगर में ऊपर वाली शेप है वो कहाँ चली गई है, नीचे, और जो नीचे वाली शेप है वो कहाँ चली गई है, ऊपर। यस, ठीक है। अब यहाँ पे है मिसिंग फिगर और यहाँ पे है गिवन फिगर। सो इसमें देखिए क्या हो रहा है, ऊपर एक ट्रायंगल दिया हुआ है, उसमें थ्री लाइंस दिए हुए हैं और यहाँ पे टू स्मॉल ट्रायंगल्स दिए हुए हैं। सो ये वाली शेप है ये ऊपर चली जाएगी और ये वाली शेप नीचे आ जाएगी। सो देखिए कौन सा ऑप्शन करेक्ट है, option B is the correct option. Question देखिए चिल्ड्रन, फर्स्ट और थर्ड फिगर में कुछ रिलेशनशिप है और सेकंड और फोर्थ फिगर में कुछ रिलेशनशिप है। सो फर्स्ट ऑफ ऑल आप देखिए कि सेकंड और फोर्थ में क्या रिलेशनशिप है और वही रिलेशनशिप और हम फर्स्ट और थर्ड में अप्लाई करेंगे। उससे क्या होगा कि हमें हमारा आंसर पता चल जाएगा। सो देखिए सेकंड और फोर्थ में क्या रिलेशनशिप है, ये देखिए इस फिगर में क्या है, फोर सर्कल्स हैं, राइट। और यहाँ पे देखिए उन इन शेप्स को क्या है, अपार्ट कर दिया है, अलग-अलग कर दिया है। ओके, सो इसमें भी जो चिल्ड्रन जो लाइंस हैं, जो सर्कल्स हैं, उन्हें क्या है, अलग-अलग कर देंगे। ओके, सो चिल्ड्रन आप देखिए ऑप्शन में से कौन सा ऑप्शन है जिसमें शेप्स और लाइंस तो यही हैं बट वो क्या है, अलग-अलग हो गई हैं। तो देखिए ऑप्शन डी में ये वाली लाइन अलग, ये वाली लाइन अलग और फोर सर्कल्स अलग। सो ये क्या है, हमारा आंसर है। ओके, हम नेक्स्ट देखिए चिल्ड्रन, इसमें और इसमें रिलेशनशिप फाइंड आउट करना है और वह हम, वो हम यहाँ अप्लाई करेंगे। ये देखिए जो ये वाली शेप है, ठीक है, वो इस फिगर की क्या है, इस फिगर में क्या है, छोटी हो गई है। ओके, और एक तो है डार्क शेडेड और एक है लाइट शेडेड। ओके, सो हमारा आंसर होगा यहाँ पर, तो वो शेप तो देखो यही होगी, ठीक है, बट वो क्या होंगी, दो छोटी होंगी और एक डार्क शेडेड होगी, एक लाइट शेडेड होगी, राइट। यही आएगा ना यहाँ पर, you can relate it ना। ओके, सो ये क्या है, हमारा आंसर है। कि क्वेश्चन टेन, हमें ये फिगर दी हुई है गिवन, यहाँ हमें मिसिंग निकालनी है। सो देखिए इसमें क्या हो रहा है, देखो जो इसकी आउटर शेप है स्क्वायर, वो क्या होगी यहाँ पे इनर शेप, और जिसकी इनर शेप है सर्कल, वो क्या होगी यहाँ पे आउटर शेप। ओके, और जो इनर वाला जो फिगर है, इनर वाली जो फिगर है वो क्या आएगी, शेडेड। ओके, सो जो हमारा आंसर होगा चिल्ड्रन, उसमें अब क्या होगा, बाहर तो हो जाएगी ट्रायंगल और उसके अंदर होगा सर्कल, और जो सर्कल होगा वो क्या होगा? शेडेड होगा। Okay, so option number B is our answer, right. अब देखिए ये क्वेश्चन देखिए, यहाँ क्या है? टू स्क्वेयर्स हैं, ठीक है। जो इनर स्क्वेयर है वो क्या है? अनशेडेड। ओके चिल्ड्रन, स्क्वेयर्स की कितने साइड होती हैं? फोर साइड्स होती हैं। सो यहाँ पे जो बिग स्क्वेयर है उसके अंदर कितने स्क्वेयर्स आ गए? Four squares. Okay, अब जो बिग स्क्वेयर है वो अनशेडेड हो गया है और जो स्मॉल स्क्वेयर्स है वो शेडेड हो गए हैं। ओके, अब यहाँ पे हमें दी हुई है ट्रायंगल, ठीक है। तो अब क्या होगा, एक बिग ट्रायंगल आएगी और उसके अंदर थ्री स्मॉल ट्रायंगल्स आएंगी। थ्री स्मॉल ट्रायंगल्स क्यों आएंगी? क्योंकि ट्रायंगल्स की कितनी साइड्स होती हैं? थ्री, राइट। अब जो बिग ट्रायंगल होगा वो क्या होगा? अनशेडेड, और जिसके अंदर स्मॉल ट्रायंगल्स होंगे वो क्या होंगे? Shaded. So option number B is the correct answer. Okay, अब देखिए चिल्ड्रन थर्टीन्थ क्वेश्चन, इसमें हमें क्या गिवन है? वन ट्रायंगल, शेडेड ट्रायंगल, और उसके आउटर में हमें गिवन है डॉटेड ट्रायंगल। ओके, सो अब इसमें क्या है? अब जो बड़ी ट्रायंगल है, जो बिग ट्रायंगल है वो क्या है? लाइंस में, और जो इनर है वो है डॉटेड में, और ये सारी ट्रायंगल, दोनों ट्रायंगल्स क्या हो गई हैं? शेडेड। ओके, अब यहाँ पे हमें गिवन है जो आउटर है वो डॉटेड, जो अंदर है वो डार्क लाइंस में। सो अब हमारे आंसर में क्या होना चाहिए, आप इसे देख के आइडिया लगाएं कि हमारे पास जो आउटर वाले स्क्वायर होगा वो क्या होगा? लाइंस में, और अंदर वाला होगा शेडेड, डॉटेड में, और सारी फिगर क्या होगी? शेडेड। सो ये क्या है हमारा आंसर है। Option number C is our answer. Second question देखिए children, There is a certain relationship between the pair of figure on the either side. Identify the relation between the left pair and find the missing figure. यहाँ पे क्या है, हमें लेफ्ट साइड की जो फिगर है इनमें रिलेशनशिप फाइंड आउट करना है और वो रिलेशनशिप हमें यहाँ अप्लाई करना है और मिसिंग फिगर को फाइंड आउट करना है। सो चिल्ड्रन यहाँ पे दिया हुआ है सेवन और जो हमारा आंसर होगा, जो मिसिंग फिगर है वो भी डिजिट्स में होंगी, राइट। तो हमने यहाँ पे क्या किया है, जो यहाँ लाइंस हैं इन्हें काउंट किया है। सो देखिए यहाँ कितनी लाइंस हैं, one two three four five six seven eight. यहाँ पर क्या है, एट लाइंस हैं और यहाँ पे कितना डिजिट है, सेवन। सो it means जितने आपकी फिगर में लाइंस हैं, ठीक है, उससे वन कम, वन लेस क्या होगा? डिजिट होगा। ओके, सो हमारा आंसर क्या होगा? जितनी इस फिगर में लाइंस होंगी उससे वन लेस हमारा क्या होगा? आंसर होगा। So count it, one two three four five six seven eight. So इसमें भी कितनी लाइंस हैं? Eight. So eight minus one seven. So seven is our answer. Okay, अब देखिए twenty fifth question children, if O is related to five in some way, then in same way dash is related to nine. So देखिए इस क्वेश्चन में दिया हुआ है अगर O किसी वे में फाइव से रिलेटेड है तो हमें बताना है कि ऐसा कौन सा लेटर है जो नाइन से रिलेटेड होगा। ओके, सो देखिए इसमें क्या क्या हुआ है चिल्ड्रन, ओ में कितनी नंबर ऑफ स्ट्रेट लाइंस हैं? ज़ीरो। ओ में तो कोई स्ट्रेट लाइन है ही नहीं। ओके, सो हमने क्या किया है, इसमें क्या करना है कि जितने नंबर ऑफ स्ट्रेट लाइंस हैं उसमें फाइव ऐड करना है। ओके, सो इसमें स्ट्रेट लाइंस नहीं है, सो हमने क्या किया, ज़ीरो प्लस फाइव, सो क्या आ गया यहाँ पर, फाइव आ गया। ठीक है, अब हमें चाहिए कि हम ऐसा, अ, फाइव में क्या प्लस करें कि हमारा जो आंसर है वो नाइन आ जाए। सो you know children, अगर हम फाइव में फोर प्लस करेंगे तो ही हमारा आंसर नाइन आएगा। ठीक है, अब आप ऑप्शंस की तरफ चलिए। इसमें कितनी नंबर ऑफ स्ट्रेट लाइंस हैं? ज़ीरो। ए में कितनी है? थ्री। वन टू थ्री। यहाँ डी, एफ में कितनी है? Three. One two three. But जो ई है उसमें कितनी नंबर ऑफ स्ट्रेट लाइंस हैं? One two three four. Okay, so जो ई है वो हमारा आंसर होगा, क्योंकि four, four plus five is equals to nine. Okay, so ऐसे हमें सारे क्वेश्चंस को सॉल्व करना है। हमें फिगर्स के पेयर में रिलेशनशिप फाइंड आउट करना है। ओके, और उस रिलेशनशिप के हेल्प से हमें मिसिंग फिगर को फाइंड आउट करना है। Okay children, bye children, have a good day.